नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आप लोग बहुत समय से ये सवाल पूछ रहे थे कि आय प्रमाण पत्र income certificate बनवाने के लिए कौन-कौन सा दस्तावेज document लगता है, aaye pramanpatra kaise बनवाएं, aaye pramanpatra बनवाने के क्या-क्या आप लोगों को फ़ायदे मिल सकता है और aaye pramanpatra क्यों बनवाना चाहिए। तो पूरी जानकारी मैं आप लोगों को एक ही वीडियो में देने वाला हूँ। दोस्तों, अगर आप लोग अभी तक चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइए ताकि ऐसी काम की वीडियो आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके। तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, aaye pramanpatra बनवाने के लिए आवश्यक फायदे आप लोगों को क्या-क्या मिलने वाला है, इसमें सबसे पहले हम बात कर लेते हैं। जब आप लोग स्कूल कॉलेजों में पढ़ते हो और अपनी फीस नहीं भर पाते हो तो वहाँ के टीचर प्रिंसिपल कहते हैं कि आप लोग income certificate या आय प्रमाण पत्र लाइए। दूसरा, किसी भी सरकारी योजना में अगर आप लोग आवेदन करते हो तो इसके लिए भी आय प्रमाण पत्र income certificate मांगा जाता है। और तीसरी बात, जब आप लोग S C, S T, O B C, E W S के सर्टिफिकेट बनवाने के लिए जाते हो तो भी आय प्रमाण पत्र income certificate मांगा जाता है। तो ये आवश्यक फायदे हैं आप लोगों के लिए अगर आप लोग बनवा लेते हो तो। और दोस्तों, आप लोग यहाँ पर aaye pramanpatra बनवाने के लिए आवश्यक दस्तावेज क्या-क्या लगता है वो आप लोग यहाँ देख सकते हो। शपथ पत्र, आवेदन पत्र, पटवारी या सरपंच या पार्षद से प्रमाण पत्र। अगर आप लोग गांव में रहते हो तो पटवारी है या सरपंच है, इसे आप लोग शपथ पत्र प्रमाण पत्र बनवा सकते हो। अगर आप लोग शहर में रहते हो तो पार्षद से प्रमाण पत्र बनवा सकते हो। और मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि जो आवेदन पत्र होता है वो किस प्रकार से होता है। आप लोग यहाँ देख सकते हो, aaye pramanpatra बनवाने के लिए इस प्रकार से इस फॉर्मेट में आप लोगों को आवेदन पत्र लेना होगा। और दूसरा है, ये आप लोग देख सकते हो, दूसरा जो आवेदन पत्र है इसी के साथ अटैच करना होगा। ये भी आप लोगों को कोई भी स्टेशनरी के दुकान में या शॉप में मिल जाएगा। आप लोगों को बोलना है वहाँ पर जाके कि मुझे आय प्रमाण पत्र income certificate बनवाना है, उसके लिए आवेदन पत्र चाहिए, तो आप लोगों को वो दे देगा। परिवार के अन्य सदस्यों का आय, अगर आपके परिवार में कोई भी कोई कार्य कर रहे हैं तो उसके लिए अगर आप लोग आय का विवरण देना चाहते हो तो भी दे सकते हो। और अगर आप लोग बनवाना चाहते हो aaye pramanpatra income certificate, तो इसके लिए अगर आप लोगों के पास आधार कार्ड है तो Aadhaar card, voter ID card, ration card, इन सभी का आप लोगों को फोटोकॉपी आवेदन पत्र के साथ संलग्न करना है, अटैच करना है। इसी प्रकार दोस्तों, भूमि या घर से अगर आप लोगों को आय प्राप्त हो रहा है तो इसका आप लोगों को विवरण देना होगा। और अंत में आवेदक का आय प्रमाण पत्र फॉर्म। और ये सभी दस्तावेज, document और आवेदन पत्र को लेकर आप लोग अपने पटवारी के पास चले जाना है। अगर आप लोग गांव में रहते हो तो वो आप लोगों के जो आवेदन पत्र है उसे भरकर आप लोगों को तहसील में जाने के लिए कहेंगे।
इसी प्रकार अगर आप लोग शहर में रहते हो तो भी आप लोगों को ये सभी दस्तावेज document अगर आप लोगों के पास है तो आप लोगों को अपना तहसील में चले जाना है। और दोस्तों किस प्रकार से आप लोग आय प्रमाण पत्र या income certificate बनवा सकते हो, और दोस्तों ये सभी दस्तावेज document को लेकर आप लोग किसी सीएससी सेंटर जहां पर आधार कार्ड बनता है या पैन कार्ड बनाया जाता है वहां पर जाकर आप लोग ऑनलाइन के माध्यम से अपना income certificate या आय प्रमाण पत्र बनवा सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा और इससे संबंधित अगर आप लोगों के पास कोई भी सवाल है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम आप लोगों के सवालों का जवाब दे सकें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।